दोस्तो एक पर कुछ लोगों को समुदर के किनार एक बड़ी सी वेल मचली मरी हुई दिखाई पड़ती है तब ही उनमे से एक आदमी उस वेल के पास जाता है और उसके बोड़ी पर कुछ कर्स लगाने लग जाता है लेकिन देखते ही देखते वेल एक्सपलोड हो जाती है लेकिन ऐसा क्यों होता है तो दोस्तों आपको बता दे जब कोई वेल मचली मर जाती है तो उसका डीकमपोजिशन होना इस्टार्ट हो जाता है और बोडी के अंदर कई सारी गैसे बनने लग जाती है वेल की स्कीन मोटी होने के कारण वर गैसे बाहन निकल नहीं पाती और अंदर ही फस जाती है उपर से सूरज की गर्मी होने से यह गैसे और भी जाद एकस्पांड होने लगती है और एक पीक पर आकर यह गैसे बॉडी को ब्लास्ट कर देती है जिससे वेल के कई बॉडी पार्ट्स भी इदर उदर बिखड जाते हैं